राम राम किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने मनपसंद यूट्यूब चैनल किसानों की पाठशाला में। किसान भाइयों, आलू की बुवाई का समय चल रहा है। कुछ क्षेत्रों में आलू की बुवाई हो भी चुकी है। आलू की बुवाई के बाद हमें अपनी आलू की फसल में खरपतवारों की समस्या बहुत अधिक देखने को मिलती है। आलू की फसल में मोथा के अलावा विभिन्न प्रकार के खरपतवार हमें देखने को मिलते हैं, जो कि आलू की फसल में बहुत ही नुकसान पहुंचाते हैं। तो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आलू की फसल में खरपतवारों को हम कैसे नियंत्रित करें। बहुत से किसान भाइयों की समस्या रहती है कि आलू की फसल से मोथा घास को हम कैसे ख़त्म करें। तो किसान भाइयों, मैं आज आपको बताऊंगा कि आप अपनी आलू की फसल में मोथा घास के साथ साथ सभी घासों को कैसे ख़त्म करें। तो किसान भाइयों, आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। किसान भाइयों, यदि आलू की फसल में अधिक संख्या में खरपतवार उगाएं तो हम आलू की फसल से अधिक उपज की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये खरपतवार फसल के साथ प्रतिस्पर्धा करके पोषक तत्वों को अधिक मात्रा में अवशोषित कर लेते हैं, जिससे फसल को पूरी मात्रा में पोषण नहीं मिल पाता है, जिससे हमारी फसल कमज़ोर हो जाती है और हमें अपनी फसल से एक अच्छा उत्पादन नहीं मिल पाता। वहीं दूसरी तरफ ये खरपतवार आलू की फसल को नुकसान पहुंचाने वाले कीटों को भी शरण देते हैं। तो किसान भाइयों, हमारी आलू की फसल में चौड़ी एवं संकरी पत्ती वाले दोनों तरह के खरपतवार उगते हैं, जैसे मोथा, बथुआ, जंगली पालक, गुल्ली डंडा, जंगली चौलाई। अब हम बात करते हैं इनके नियंत्रण के लिए किस रासायनिक खरपतवार नाशक का हम उपयोग करें। तो किसान भाइयों, आलू की फसल में खरपतवारों को नियंत्रण करने के लिए मेट्रीब्यूजन सत्तर परसेंट डब्ल्यू पी खरपतवार नाशक का उपयोग किया जाता है। आप एक अच्छी कंपनी की 100 ग्राम से 120 ग्राम मेट्री को 150 से 200 लीटर पानी में घोलकर खरपतवारों के ऊपर छिड़काव करें। इसके अलावा किसान भाइयों, आप पैराक्वाट डाइक्लोराइड का भी आलू की फसल में खरपतवारों को नष्ट करने के लिए उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए किसान भाइयों, आप एक लीटर पैराक्वाट के साथ 100 ग्राम मेट्रीब्यूजन का अच्छी तरह से घोल तैयार करके अपनी आलू की फसल में आलू उगने से पहले छिड़काव करें। किसान भाइयों, यदि आप अपनी आलू की फसल में इन खरपतवार नाशकों का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी आलू की फसल में कोई भी खरपतवार आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन किसान भाइयों, आप इन खरपतवार नाशकों का छिड़काव आलू उगने की अवस्था से पहले ही करें, यानी जब आपकी फसल में आलू ना उग पाए हों उससे पहले ही पहले इन दवाओं का इस्तेमाल करें। आलू उगने के बाद इन दवाओं का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। किसान भाइयों, अगर आप आलू उगने के बाद इन दवाओं का इस्तेमाल अपनी फसल पर करते हैं तो आपको अपनी फसल में नुकसान देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर ज़रूर करें।